Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं कि लार्ज कैप स्टॉक्स में ट्रेड करके कैसे पैसा कमाया जाए और वो कौन सा तरीका है, कौन से स्टेप्स हैं, क्या स्ट्रेटजी है जिसके चलते हमारा रिस्क भी यहाँ पर मिनिमाइज हो सके, क्योंकि हम लार्ज कैप में काम कर रहे हैं। क्योंकि जो लार्ज कैप है उसमें वॉलेटिलिटी एक लेवल से ज़्यादा नहीं होती, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं होता कि स्टॉक इज 70-80% डाउन, वैसा नहीं होता, और हम उसमें गेन भी कर सकें। क्योंकि लार्ज कैप में अगर बाय एंड होल्ड वाली स्ट्रेटजी रखी जाए तो पैसा बनता है, लेकिन कहीं ना कहीं 12, 13, 14% पर जाकर सी ए जी आर रुकती है। और अगर 12, 13, 14% ही कमाना है तो ऐसे में ये समझ में आता है कि फिर म्यूचुअल फंड में पैसा लगा दिया जाए, उनको 1% एक्सपेंस रेशो के रूप में दे दिया जाए और आप बिल्कुल फ्री रहें। तो एक अगर हमें अबव एवरेज रिटर्न निकालनी है और इस बात का मन है कि लार्ज कैप में भी काम करें और फिर भी थ्री इयर्स में अपना पैसा डबल हो जाए तो ये अच्छी बात होनी चाहिए। और अगर मार्केट अच्छी चले तो थ्री इयर्स से पहले हमारा पैसा डबल हो जाए। सो, दो से तीन साल में, तीन साल में ऑन द हायर साइड अगर पैसा डबल करना है तो उसके लिए कुछ स्टेप्स हैं जो मैं आप, आज आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। पूरा स्टेप बाय स्टेप सारी वर्किंग है। तो सबसे पहले इस बात को समझते हैं कि लार्ज कैप का मीनिंग क्या है। देखो, लार्ज कैप का अगर हम सेबी गाइडलाइंस के हिसाब से बात करें तो टॉप हंड्रेड कंपनीज जिनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन सबसे ज़्यादा है, यानी कि मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से आ, जो सबसे बड़ी हंड्रेड कंपनीज हैं उनको लार्ज कैप कहा जाता है। उसके नेक्स्ट 150 कंपनीज को मिड कैप कहा जाता है और उसके नीचे सारी कंपनीज को स्मॉल कैप कहा जाता है। अब जब हम मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करते हैं तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेस पर जब हम कंपनीज को सिलेक्ट करते हैं तो उसमें काफ़ी सारी ऐसी कंपनीज आ जाती हैं जो ओवर वैल्यूएशन पर हैं। जैसे अगर हम यहाँ पर इस बात को सर्च करें, हम स्क्रीनर पर जाते हैं और स्क्रीनर में स्क्रीन्स पर जाते हैं और क्रिएट न्यू स्क्रीन करते हैं और यहाँ पर मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेस पर अगर हम लें, फॉर एग्जांपल हंड्रेड करोड़ से ज़्यादा की सारी कंपनी हमने ली, रन क्वेरी की, मार्केट कैपिटलाइजेशन इससे इसको सॉर्ट किया, सो सबसे बड़ी से छोटी की तरफ आ गई। और इसमें अगर हम जाएं नीचे तो बहुत सारी कंपनी ऐसी मिलेंगी जो बहुत ज़्यादा हाई पीई पर है। अब जैसे पी रेशो के बेस पर हम बात करें तो ये हमारी 52 पीई पर है, हिंदुस्तान यूनिलीवर 57 के पीई पर है और टाइटन 91 के पीई पर है, अवेन्यू सुपरमार्ट 107 के पीई पर है। तो 107, 100 पीई और टाटा स्टील अभी कुछ अलग ही सिचुएशन में है, अदानी ग्रीन भी इसमें आ गया 100 के पीई पर, फिर जियो फाइनेंशियल भी है। तो यहाँ इस चीज़ का ध्यान रखने की जरूरत है, जैसे सीमेंस की हम बात करें 73 का पीई है, कि ओवर वैल्यूएशन की वजह से वो लार्ज कैप बना, वो एक अलग अच्छी बात नहीं है। फिर उस वहां पर एक रिस्क क्रिएट होता है कि अगर कभी इसकी ग्रोथ, जिस ग्रोथ के बेस पर ये हाई पी अभी कमांड कर रहा है, अगर वो नहीं मेंटेन हुआ तो स्टॉक प्राइस काफ़ी नीचे आ जाएगा और जो हम अभी स्टेप्स यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं फिर वो वहाँ अच्छे से अप्लाई नहीं हो पाएंगे। तो ओवर वैल्यूएशन से भी बच जाएं और हम लार्ज कैप में भी रहें। तो इसके लिए हमने जो यहाँ पर इसको सॉर्ट करना है वो बेसिकली एक सिंपल सा तरीका है कि स्क्रीन पर जाते हैं, यहाँ पर क्रिएट न्यू स्क्रीन पर जाते हैं, यहाँ पर नेट प्रॉफिट पर जाते हैं और नेट प्रॉफिट के बेस पर हम देखते हैं कि जो कंपनीज नेट प्रॉफिट के बेस पर यानी कि 5000 करोड़ रुपीस से ज्यादा का नेट प्रॉफिट पोस्ट कर रही हैं एक साल का, अगर हम वो कंपनीज को सर्च करने लगे, net profit is more than 5000 crore, run this query, तो इस तरह की 60 कंपनीज हैं। अब इन 60 कंपनीज में अगर हम देखें कि वेरी हाई पीई वाली वो 100 पी, 200 पी वो कंपनीज हैं क्या, हमें एक भी कंपनी उस तरह की नजर नहीं आती। आप अगर इसमें पूरा देखोगे तो यहाँ पीई रेशो लिखा हुआ है, एक भी कंपनी आपकी हंड्रेड पीई वाली नजर नहीं आती और 50 के पीई की भी सिर्फ हिंदुस्तान यूनिलीवर आई और एशियन पेंट आया, टू कंपनीज। हम नीचे जाते हैं, थर्ड कंपनी भारती एयरटेल आई और तीन कंपनी हुई, बाकी दैट्स इट. यानी कि सारी की सारी कंपनीज अच्छे से आ गई और जो एवरेज मीडियन पीई है वो 15 का पीई निकल कर आया। जबकि अगर हम मार्केट वैल्यूएशन के बेस पर देखने लगे तो ये जो मीडियन पीई अभी हमें 15 का दिख रहा है ना, ये कुछ अलग ही नजर आता। एनीवेज, तो ये एक तरीका है। Now these are 60 companies, in companies की लिस्ट बनाओ। ये 50 तो हमारी ये हो गई, उसके हम नेक्स्ट पेज पर जाते हैं तो नेक्स्ट 10 हमारी आ जाएगी। और जिन कंपनीज का पीई बहुत ज्यादा नहीं है, जो अंडर वैल्यूड हैं, वो भी हमारी इसमें कवर हो जाती हैं। अदरवाइज वो कंपनीज यहाँ पर आती ही नहीं, वो मिस हो जाती है। क्यों? क्योंकि मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेस पर वो चीजें कवर नहीं हो पाती। तो इस तरीके से हम अपनी अलग लिस्ट बनाएंगे। सेबी की गाइडलाइंस हैं टॉप 100 कंपनीज मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेस पर, लेकिन हम यहाँ पर अपने आप को सेफ गार्ड करने के लिए अलग से लिस्ट बनाएंगे जिन कंपनीज का नेट प्रॉफिट 5000 करोड़ से ज्यादा है और वो 60 कंपनीज हैं। नाउ इन 60 कंपनीज में काम करेंगे। This is the first step to make your own list कि सिर्फ इन्हीं 60 कंपनीज में हम काम करेंगे जो हमने यहाँ पर लिस्ट निकाली है। नाउ सेकंड पॉइंट हमारा क्या निकल कर आता है इस केस में, इन 60 कंपनीज को basically we will divide in two parts. Now this is the second step. First step मैंने बताया ये 5000 करोड़ से ज्यादा के नेट प्रॉफिट वाली कंपनीज निकाल लें। सेकंड स्टेप है कि इन कंपनीज को हम दो पार्ट्स में बाइफर्केट करेंगे, सरकारी कंपनी एंड नॉन सरकारी company, government company, non government company, PSU company, non PSU company. ठीक है, तो जो पीएसयू कंपनीज हैं उनमें हम डिफरेंट रूल अप्लाई करेंगे और जो नॉन पीएसयू कंपनीज हैं यानी कि जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनमें हम डिफरेंट रूल अप्लाई करेंगे। तो यहां पर रूल क्या है? रूल ये है कि जो कंपनीज नॉन पीएसयू हैं यानी कि जो सरकारी कंपनी नहीं है, जो नॉन गवर्नमेंट कंपनी है, उन कंपनीज में हम लोग जो हाईएस्ट एवर क्लोजिंग प्राइस है वहां से 20% का फॉल देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल, जैसे बजाज फाइनेंस का चार्ट ओपन है और बजाज फाइनेंस पर हम इस चीज को अप्लाई करते हैं कि हाईएस्ट एवर क्लोजिंग प्राइस से 20% डाउन होना चाहिए। So highest ever closing price हम कहां पर देखेंगे? आ, मैं हाईएस्ट एवर प्राइस की बात नहीं कर रहा हूं, हाईएस्ट एवर क्लोजिंग प्राइस की बात कर रहा हूं। तो इस केस में this is the highest ever closing price.
हम इस कैंडल को लेते हैं यहाँ पर थर्टीन अक्टूबर को, क्योंकि इससे पहले आ, इससे ऊपर क्लोज नहीं हुआ, प्राइस तो गया लेकिन क्लोज नहीं हुआ। तो यहां से ये स्टॉक प्राइस 20% डाउन आना चाहिए। So that is the condition. अब जैसे 20% डाउन के लिए हमने यहां से मार्क किया, 20% डाउन लेकर गए और 20% डाउन हमने यहां पर इसको मार्क कर लिया कि this is 20% down now. अब 20% जब डाउन आएगा तब हम इसको बाय करेंगे। तो बाय करने का लेवल हमारा यहां पर आ गया सेवेंथ मार्च को। अब सेवेंथ मार्च को हमने बाय किया और बाय करने का हमारा प्राइस यहां पर मार्क कर लिया हमने। सो दिस इज हाउ हम यहां पर मार्क करेंगे कि बाय करने का कंडीशन क्या है। अब अगर हम इसी के अगेंस्ट हम सरकारी कंपनी की बात करने लगे, फॉर एग्जांपल एसबीआई की, तो प्राइवेट कंपनी के केस में मैंने बताया 20% फॉल होना चाहिए हाईएस्ट एवर क्लोजिंग से, लेकिन सरकारी कंपनी के केस में 30% डाउन होना चाहिए हाईएस्ट एवर क्लोजिंग से। तो जैसे पीएसयू में एसबीआई ये पीएसयू कंपनी है, हाईएस्ट एवर क्लोजिंग ये हुआ और यहां से ये 30% डाउन होना चाहिए। तो जब 30% डाउन होगा then we will buy this stock. जैसे हम पीछे जाते हैं और यहां पर देखते हैं कि 30% डाउन हमारा हाईएस्ट एवर लेवल ये था, और यहां से अगर हम देखने लगे, इसको मार्क करते हैं फिर से, this is the highest ever price, closing price, और 30% डाउन देखें तो ये हमारा 30% डाउन आया। तो हम 30% डाउन आने पर इसको बाय करेंगे। तो यहाँ पर बाइंग हमारा लेवल क्या हुआ, this is the buying level. तो अभी तक मैंने आपको तीन चीजें बताई, वापस से एक बार रिकैप करते हैं। फर्स्ट, हमने 5000 करोड़ से ज्यादा नेट प्रॉफिट वाली कंपनीज की लिस्ट बनाई स्क्रीनर पर जाकर और उसको सॉर्ट कर लिया। उसको अब सेकंड स्टेप है उस पूरी लिस्ट को डिवाइड करना। डिवाइड करना टू पार्ट्स में, वन की जो हमारी आ, सरकारी कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनीज है, सेकंड जो नॉन गवर्नमेंट कंपनीज है। गवर्नमेंट कंपनीज पीएसयू कंपनीज कहते हैं और नॉन पीएसयू कंपनीज यानी कि जो पीएसयू कंपनीज नहीं है। जो नॉन पीएसयू कंपनीज हैं, नॉन गवर्नमेंट कंपनी है, this is the step number third now, कि जब वो हाईएस्ट एवर क्लोजिंग प्राइस से 20% नीचे आ जाएगा तब हम बाय करेंगे। और uh, सरकारी कंपनी के केस में, गवर्नमेंट कंपनीज के केस में, जब stock price highest closing price से 30% डाउन आ जाएगा तब हम बाय करेंगे। तो हमें बाइंग का सिग्नल पता चल गया सरकारी कंपनी में 30% डाउन आने पर और नॉन सरकारी कंपनी में 20% डाउन आने पर बाय करेंगे। अब बात आती है सेल कब करना है। सेल करना है प्राइवेट कंपनी के केस में जब 20% गेन आ जाए और सरकारी कंपनी में भी जब 20% गेन आ जाए, तो बाई करने के लेवल से जब 20% गेन आ जाए निकल जाना है, और सरकारी कंपनी में भी जब 20% गेन आ जाए तो निकल जाना है। बाइंग करने का लेवल डिफरेंट है, लेकिन सेलिंग के लिए हम सिर्फ 20% गेन देखेंगे, चाहे वो जितना मर्जी टाइम में आए। तो यहां पर दोनों ही एग्जाम्पल लेते हैं। सरकारी कंपनी में 30% डाउन आया, अब हमने इसको बाय कर लिया, हमने बाय करने के बाद में प्रॉफिट देखेंगे, 20% प्रॉफिट कब आया। हमने यहां पर बाय किया, 20% प्रॉफिट हमें कितने दिन में आया, हमने यहां पर देखा So this is a profit, 20% profit आ गया 30 डेज में, हमारा प्रॉफिट आ गया, हमने बुक कर लिया, हम यहां से निकल गए। बड़ा सिंपल है। अब जैसे हमने दूसरा एग्जांपल लिया था बजाज फाइनेंस का, हम वापस से बजाज फाइनेंस पर जाते हैं। हमने यहां पर मार्क किया था 20% नीचे आएगा तो हम बाय करेंगे और 20% ही हमें यहां पर गेन लेना है बाइंग लेवल से, तो 20% गेन यहां पर आया, ये हमारा 19.59% रह गया। छोड़ देते हैं, हम ये मानकर चलते हैं कि 20 आएगा तभी बेचेंगे। अब हमारा 20% गेन कहां पर आया, यहां पर हमारा 20% गेन आया, तो यहां पर हमें 163 डेज लगे, यानी कि फाइव एंड हाफ मंथ्स में बजाज फाइनेंस में हमें 163%, 20% का गेन मिल गया और एसबीआई में हमें 1 मंथ में हमें गेन मिल गया था। अब सपोज दोबारा से बाय करना है, अब क्या करेंगे? दोबारा से बाय करने के लिए highest ever closing price same है, क्योंकि यहां पर हाईएस्ट एवर प्राइस नहीं गया, तो दोबारा से बाय करने का लेवल क्या आएगा? सेम लेवल पर जब इसने यहां पर वापस से टच किया। अब वापस से टच किया, हमने फिर से बाय कर लिया और फिर से हम 20% गेन के लिए इसको रखेंगे। बड़ा सिंपल सा है, यानी कि 20% गेन फिर से कब आया? This is the 20% gain. Now this time it has taken 190 months, यानी कि 6 मंथ्स एंड 10 डेज, और फिर से हमें 20% गेन मिल गया। तो ये बड़ा सिंपल सा तरीका है कि हम बाय करेंगे प्राइवेट कंपनी के केस में जब 20% फॉल आ जाए हाईएस्ट एवर क्लोजिंग से, सेल करेंगे जब 20% गेन आ जाए। 20% फॉल पर लेना है, 20% गेन पर बेचना है। सरकारी कंपनी के केस में 30% फॉल पर लेना है एंड 20% गेन पर बेचना है। कौन सी सरकारी कंपनी में, कौन सी प्राइवेट कंपनीज में? जिन कंपनीज का लास्ट 1 ईयर का, यानी कि ट्रेलिंग 12 मंथ्स का, पिछले 4 क्वार्टर्स का टोटल मिलाकर नेट प्रॉफिट 5000 करोड़ से ज्यादा हो। हमने लिस्ट निकाली, 60 कंपनीज मिली। अब बात यह आती है एक स्टॉक में कितना पैसा लगाया जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। किसी भी सिचुएशन में, यहां पर ध्यान से समझना, किसी भी सिचुएशन में एक स्टॉक में 5% से ज्यादा पैसा नहीं लगाना है, यानी कि हमारे पास 20 स्टॉक्स होने चाहिए। अब बात ये आती है विवेक भाई, 60 स्टॉक्स में से क्या 20 स्टॉक्स हमें मिल जाएंगे? ऑफ कोर्स मिल जाएंगे और अच्छे से मिल जाएंगे, आराम से मिल जाएंगे, क्योंकि लार्ज कैप, ये जो 5000 करोड़ से ज्यादा की कंपनीज हैं, इनमें भी 20% फॉल आते हैं। और एक और चीज ध्यान से समझना, अगर आउट ऑफ 60 कंपनीज 20 स्टॉक्स नहीं मिलते हैं तो समझ लेना कि सब कुछ ही इतना ऊपर है कि मार्केट में थोड़ी सी करेक्शन आ जाएगी और स्टॉक प्राइस नीचे आ जाएगा और आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। यानी कि अगर 20 स्टॉक्स नहीं मिल रहे हैं, 5% आप लगाने के बाद में आपके पास कुछ पैसा कैश में बचता है तो उसको कैश में रखो, क्योंकि जब बाइंग अपॉर्चुनिटी आपके सिग्नल के बेस पर आएगी then only we will buy, otherwise we will not buy. बड़ा सिंपल सा है। अब पॉइंट ये आता है कि विवेक भाई, अगर 30 अपॉर्चुनिटीज हैं और तो उनमें से 30 में से कौन सी 20 चूज करें? मैं कहता हूं 20 चूज मत करो, यहां पर 30 के 30 में इक्वल डिवाइड करके लगा दो, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा स्टॉक पहले जाएगा कौन सा बाद में जाएगा। अब बात यह आती है कि जब हमारा किसी स्टॉक में प्रॉफिट बुक हुआ, सपोज हमने 30 स्टॉक्स में पैसा लगा दिया, अब हमारा किसी स्टॉक में प्रॉफिट बुक हुआ, प्रॉफिट बुक करने के बाद में इसको कहां लगाएं? तो इसको लगाने के लिए पहले कोई फ्रेश अपॉर्चुनिटी देखो, यानी कि जो स्टॉक्स हमारे पास हैं उससे अलग हमारी ये बाइंग कंडीशंस मीट हो रही हैं क्या। अगर बाइंग कंडीशंस मीट हो रही हैं तो उसमें लगा दो, लेकिन अगर बाइंग कंडीशंस मीट नहीं हो रही हैं, कोई फ्रेश अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो एग्जिस्टिंग स्टॉक्स में ही आप देखो कि कौन से एग्जिस्टिंग स्टॉक्स ऐसे हैं जिसमें फाइव परसेंट से कम लगा है, क्योंकि ज्यादा अपॉर्चुनिटी थी और आ, हमारे पास स्टॉक ज्यादा थे तो हमने फाइव परसेंट से कम इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करके लगा दिया। तो जो स्टॉक्स में फाइव परसेंट से कम लगा है और वो स्टॉक्स अभी भी बाइंग रेंज में है, यानी कि सरकारी कंपनी के केस में, गवर्नमेंट कंपनी के केस में थर्टी परसेंट टूटा हुआ है लाइफ टाइम हाई क्लोजिंग से, और प्राइवेट कंपनी के केस में ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा नीचे आया हुआ है लाइफ टाइम क्लोजिंग से, और फाइव परसेंट से कम लगा है तो उसमें फाइव परसेंट तक फिल कर दो। तो जिस जिस अपॉर्चुनिटीज हैं जो अभी भी मीट करती हैं एग्जिस्टिंग स्टॉक्स में, उनमें आप उसको फिल कर दो। तो इस तरीके से हमारा पोर्टफोलियो वेल डाइवर्सिफाइड रहेगा, सारा पैसा टॉप कंपनीज में लगा रहेगा, सारा पैसा नीचे जब स्टॉक आया तब लगा होगा, और जब ऊपर जाएगा तो हम प्रॉफिट भी बुक कर पाएंगे। मार्केट बहुत ज्यादा तेजी में होगी, अपॉर्चुनिटी मिलनी बंद हो जाएगी और हम अपने आप से पैसा कैश में आने लगेगा। मार्केट नीचे आएगी, हम वापस से स्टॉक प्राइस में, स्टॉक्स में पैसा लगाना शुरू कर देंगे क्योंकि अपॉर्चुनिटी क्रिएट होनी शुरू हो जाएगी। अब इसमें प्रॉब्लम कहाँ आएगी? इसमें प्रॉब्लम आएगी डिसिप्लिन की। स्टॉक मार्केट में टेक्निकल्स स्ट्रेटजी सीखने के बाद भी जो ह्यूमन साइकोलॉजी है आ, वो एक बहुत बड़ा चैलेंज है और वो सबसे हो नहीं पाता। इसीलिए मैंने एक वीडियो बनाई जो लास्ट अभी कुछ टाइम पहले वीडियो बनाई थी, आप आप उस वीडियो को ध्यान से देखना। अब मैं यहाँ पर एक बार यूट्यूब पर सर्च करके आपको वीडियो दिखाता हूँ। मास्टर क्लास आ, मैंने वीडियो बनाई थी अभी फिलहाल मास्टर क्लास और आ, vivek singhal, आप अगर देखोगे बाय विवेक सर लिखा हुआ भी आया, पता नहीं वो दूसरे विवेक सर ना आ जाएं। यस मुझे पता है ये दूसरे विवेक सर हैं, तो मैं विवेक सर नहीं हूँ, मैं विवेक भाई हूँ, vivek singhal ही ठीक है। Right, so this is the master class for traders. ये फाइव डेज पहले बनाई थी, इसमें मैंने एट पॉइंट्स को डिस्कस किया था and these eight points are not technical skills, rather wisdom that we need in stock trading. क्योंकि ये जो एट पॉइंट्स हैं, इन एट पॉइंट्स को अगर आप अच्छे से समझोगे और जो मैं स्ट्रेटजी से सिखा रहा हूँ, बीच बीच में नई नई स्ट्रेटजीज लेकर आता हूँ, तो ये लार्ज कैप को लेकर स्ट्रेटजी है। अगर आप इसको अप्लाई करो और डिसिप्लिन उस मास्टर क्लास में जो एट पॉइंट्स हैं उन उस डिसिप्लिन को आप लेकर चलो, यानी कि इन दोनों वीडियोस का अगर आप कॉम्बिनेशन ले आओ तो आ, ना तो कभी रिस्क फील होगा, ना कभी फियर फील होगा, और ना ही कभी आप स्टॉक मार्केट में कभी किसी तरह का आप धोखा खाओगे, ना ही कभी लॉस होगा, प्रॉफिट हमेशा होगा और लगातार सारी जिंदगी पैसा कमा पाओगे। ये सिंपल से स्टेप्स हैं। मेरा मन होता है आप सबके साथ में अपने विजडम, जो विजडम है, एक्सपीरियंस है, जो नॉलेज गेन हुई है, टेक्निकल है, जो कुछ भी है, मीन्स जो कुछ भी सीखा है सिंपल लैंग्वेज में, वो आप सबके साथ में शेयर करूं। बदले में ब्लेसिंग्स मिलती हैं, ये परिवार बड़ा होता है। आप भी दोस्तों के साथ शेयर करो, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब कराओ, फैमिली बड़ी बनानी है, सबको साथ लेकर चलना है और एफ एंड ओ से दूर रहना है, कंसिस्टेंट पैसा बनाना है, अपने पैसे से बनाना है। चैंटिंग करते रहो, बुक्स रीड करते रहो, बड़ों को यहाँ पर रेस्पेक्ट देते रहो, छोटों को प्यार करते रहो, ज़िंदगी ब्यूटीफुल बना लो, अपने शरीर का ख्याल रखो। यहाँ पर आ, आ, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करता रहूँगा, आपने शेयर करना है और कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, ख्याल रखिए अपना।